जोहार, मैं आनंद कुमार और आप देख रहे हैं Jan-Man Ki Baat। दोस्तों, आज हमारे साथ एक मेहमान हैं और ये मेहमान हैं पंकज प्रसून। पंकज प्रसून जाने माने पत्रकार हैं, अपने बेबाक अंदाज के लिए जाने जाते हैं। फिलहाल झारखंड विधानसभा चुनाव के मद्देनजर चुनावी यात्रा पर हैं और खास करके झारखंड के जनजातीय बहुल इलाकों में जो आदिवासी रिजर्व सीटें हैं उन पर यात्रा कर रहे हैं। तो सीधे इनसे जानते हैं। सबसे पहले तो स्वागत करेंगे पंकज जी का। पंकज जी, आपका बहुत स्वागत, और आपसे सीधे ये जानना चाहेंगे कि आप अभी तक कितनी सीटों पर घूम चुके हैं और वहां क्या आपको स्थिति दिखाई पड़ी है।
धन्यवाद आनंद जी। संथाल परगना छोड़ के मैंने शुरुआत की दक्षिणी छोटा नागपुर से, और मेरा मेरी पहली यात्रा मांडर थी।
जी।
मांडर के बाद सिसई गया, सिसई के बाद गुमला गया, गुमला के बाद कोलेबीरा गया, सिमडेगा गया, खूंटी गया, तोरपा, तमाड़, उसके बाद कोल्हान में निकला तो वो चक्रधरपुर आए, उसके बाद जगन्नाथपुर, मनोहरपुर, मतलब पश्चिमी सिंहभूम के सारे सीट, उसके बाद सरायकेला, खरसावां, ये दो सीट। अभी जो बचा हुआ है मेरा वो सिर्फ घाटशिला, पोटका, बहरागोड़ा और जुगसलाई, इधर ये चार बचा हुआ है।
जी। तो क्या आपने देखा यहाँ पर जो पिछले बार के अपेक्षा, क्योंकि कोल्हान में चौदह सीटें हैं और चौदह सीटों में नौ सीटें एसटी रिजर्व सीटें हैं।
हम्म,
इन सीटों पर पिछली बार bjp को चौदह में से एक भी सीट नहीं आई थी। जहां तक दक्षिणी छोटा नागपुर की बात है तो भाजपा को दो सीटें जो मिली हैं आदिवासियों की, वो दोनों वहीं पर हैं, खूंटी और तोरपा।
खूंटी तो
तो अभी क्या स्थिति आपको दिखाई दे रही है?
देखिए, जितना मैं घूमा हूं, दो तो नहीं आने वाली, मतलब दो से ज्यादा आएगी।
जी।
हो सकता है कि एक जीती हुई सीट हार भी जाएगी।
जी।
मैं खूंटी की बात नहीं कर रहा हूं, मैं तोरपा वाली बात कर रहा हूं।
जी।
जो स्थिति, जो मैं स्पष्ट बात कर रहा हूं कि तोरपा सीट पे इस बार बहुत बड़ा संकट है।
हम्म।
आ, लेकिन जो वहां से भी खबरें आ रही है कि हो सकता है कांग्रेस प्रदीप बलमुचू को वहां से एडजस्ट करके गुड़िया जी जो पिछली बार लड़े थे, सुदीप गुड़िया, उनका टिकट काटे, तो वो मैं परिस्थिति में नहीं जानता। लेकिन आज की तारीख में वहां झारखंड मुक्ति मोर्चा का अच्छा माहौल दिखा मुझे। इसके अलावा कुछ और सीटें थी जहां पे अच्छा स्कोप दिखा। एक एक करके नाम लेना बहुत लंबा हो जाएगा, लेकिन इतना मुझे पता है कि जितनी सीटों पे मैं घूमा हूं उसमें छह से सात सीट मैं बता सकता हूं कि एहसास हो जाता है कि एनडीए की तरफ आने वाली है। भारतीय जनता पार्टी खास करके वही है, मुझे लगता है कि एक शायद जुगसलाई अगर मिले तो मिले, नहीं तो बाकी सीटों पर भारतीय जनता पार्टी लड़ने वाली है। ये दो से तो ज्यादा आएगी, इस बात का मैं गारंटी ले सकता हूं, कंफर्म है।
जी।
तो 2019 के मुकाबले 2024 में क्या ऐसा अंतर दिख रहा है? 2019 में सिर्फ दो सीटें आई थी bjp को, 2024 में आप कह रहे हैं कि इस इलाके में ही सिर्फ संथाल परगना की सीटों को छोड़ दे।
दक्षिणी छोटा नागपुर और कोल्हान, इन दोनों इलाकों को मिला के छह से सात सीट मैं आज की तारीख में कंफर्म करने के लिए तैयार हूं।
जी।
इसकी वजह है, मैं बता रहा हूं, पिछली बार raghubar das एक फैक्टर थे और खास करके जनजातीय बहुल सीटों पर बहुत बड़े फैक्टर थे।
जी।
एक तरफा वोटिंग हुई थी, चुनाव के आंकड़े बता रहे वो इनके खिलाफ, वो एक कारण था।
जी।
दूसरा था, इन सीटों में से कुछ ऐसी सीटें हैं जहां महतो अच्छी खासी संख्या में, आजसू के साथ गठबंधन न होना, महतो वोटों का कटना, ये भी हार का कारण रहा कुछ सीटों पर।
हम्म, हम्म।
इन सब फैक्टर को मिला के फिर आपस में घमासान, आपको पता है कि कहीं गलत टिकट दे दिया।
बिल्कुल।
मैं तो दो तीन जगहों पे ऐसा गया जहां पे जैसे मझगांव वाला इलाका हो गया, वहां गलत टिकट था। अंतिम समय में किसी कांग्रेस को लाके टिकट दे देना और जो पांच साल से मेहनत करा वो निर्दलीय खड़ा हो गया, जो निर्दलीय खड़ा हुआ वो बीस हजार वोट लाया, जो ऑफिशियल कैंडिडेट है वो तेईस हजार वोट लाया। तो इसका मतलब सब समझ में आता है ना कि वो गलती थी।
हम्म, हम्म। कई लोगों के टिकट भी कटे थे कल।
हाँ, तो उन सारे फैक्टर्स को मिला के बहुत खराब परफॉर्मेंस था। I think कि वो झारखंड बनने के बाद सबसे वर्स्ट परफॉर्मेंस था कोल्हान में।
जी।
तो इस बार वैसा नहीं होने वाला। और दूसरा एक और फैक्टर है कि इस बार सामने भी आदिवासी है, बाबूलाल मरांडी हैं, चंपई सोरेन हैं, मधु कोड़ा हैं, गीता कोड़ा हैं, अर्जुन मुंडा को भी मान ही लीजिए, फैक्टर तो है नहीं जमीन पे, मुझे नहीं महसूस हुआ।
जी। हाँ।
देखिए, बड़े नेता हैं, सम्मान है, लेकिन मैं कोल्हान और दक्षिणी छोटा नागपुर में घूमा हूं, अर्जुन मुंडा आज की तारीख में आदिवासियों के नेता नहीं हैं और महतो लोग खास करके तीखा विरोध करते हैं। अब कारण वो बाद में बताया जाएगा।
जी। तो वही चर्चा कर रहे थे हम लोग कि 2024 में और 2019 में एक अंतर ये दिख रहा है कि भाजपा इस बार थोड़ी संगठित और थोड़ी आक्रामक भी दिख रही है, खास करके himanta boswa sarma के आने के बाद और जिस तरह से वे चीज़ों को आगे बढ़ के लीड कर रहे हैं, वैसे लोग जो पार्टी से बाहर चले गए थे या पार्टी में ही उपेक्षित कर दिए गए थे, वे सबसे जा जा कर मिल रहे हैं। यहाँ भी शैलेंद्र महतो दंपति जो चार बार सांसद रह-, रहे हैं, उनके घर उन्होंने जाके मुलाकात की, तो इस तरह से इसका भी कुछ असर पड़ रहा है क्या?
देखिए, मैं स्पष्ट बोलता हूं, आज के तारीख में भारतीय जनता पार्टी में जो माहौल बदला है उसमें जो सबसे बड़ा फैक्टर है वो हेमंत बिस्व शर्मा है। यहाँ का प्रदेश संगठन शिथिल पड़ा हुआ था, आपस में फैक्शन, एक दूसरे के बारे में ज्यादा बात करना। मैं साफ साफ शब्द में कहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी के बारे में चिंता न थी, स्व की चिंता ज्यादा थी कि मेरा क्या होगा, मेरे गुट का क्या होगा। हेमंत बिस्व शर्मा ने आके कुछ माहौल बदला है, एनर्जाइज किया है कैडरों को, और आपने बताया जगह जगह जाके मिल रहे हैं, वो सीट बाय सीट मार्किंग कर रहे हैं।
जी।
मैंने उनके चुनाव लड़ने का जो तरीका है वो असम में भी देखा था और यहां भी वो देख रहा हूं।
जी।
वो समाज, ये गुट वो गुट, ये इलाका ना करके सीट बाय सीट उन पर डिस्कस करो। अगर एक सीट आ सकती है चंपई सोरेन की वजह से तो चंपई सोरेन को लाएंगे, भले ही आसपास की सीटें कुछ भी हो जाए, लेकिन एक सीट तो गेन हुआ। अगर मुझे एक जगन्नाथपुर मिलता है गीता कोड़ा को लड़ाने से तो एक लूंगा मैं।
जहां न चांस हो वहां कैसे चांस हो। जैसे आपने शैलेंद्र महतो के बारे में बात किया, हमारा जो फीडबैक है वो ये है कि बहरागोड़ा इलाके में महतो वोट अच्छे खासे हैं, तीस हजार के करीब हैं। पूरे कोल्हान में अगर आप एक भी महतो को टिकट नहीं देते तो फिर महतो आपके खिलाफ हो जाएंगे, तो इसका असर तीन से चार सीटों पे पड़ेगा।
बिल्कुल।
अगर एक महतो को लड़ा देते हैं और तीन से चार सीट आप जीत सकते हैं तो करेंगे वो। himanta boswa sarma के पास फीडबैक है, शायद हो सकता है इस वजह से मिलने गए होंगे, भविष्य में क्या होगा नहीं पता, लेकिन वो मार्क कर रहे हैं, सीट बाय सीट मार्किंग उनकी है।
अच्छा, himanta boswa sarma 27 सितंबर को उड़ीसा के राजभवन में गए थे, raghubar das से मिले थे और उसके बाद raghubar das दिल्ली गए, तो खबर ये आ रही थी कि raghubar das इस्तीफा दे सकते हैं और सक्रिय राजनीति में आ सकते हैं, खासकर जमशेदपुर पूर्वी की सीट पर वो लगातार saryu rai का विरोध कर रहे हैं। आज भी ढुल्लू महतो आके बहुत कुछ बोल के गए हैं। तो क्या ये सब जो भाजपा के अंदर जो चीजें चल रही हैं, तो himanta boswa sarma आखिर क्यों गए होंगे भुवनेश्वर?
देखिए, पहली बात मैं स्पष्ट कर दूं कि जो हर महीने डेढ़ महीने के बाद raghubar das के एक समर्थक फेसबुक पे या सोशल मीडिया पे लिखते हैं ना कि मेरे कर्ण अर्जुन आएंगे, आसमान का सीना चीर कर आएंगे, धरती की छाती फाड़ कर आएंगे, मैं साफ साफ बोल रहा हूं कि raghubar das नहीं आने वाले।
तो बहुत बड़ा स्टेटमेंट दे रहे हैं आप।
बिल्कुल, मैं दिल्ली से लेकर रांची तक और अंदर की बहुत सारी बातें मैं जानता हूं, नहीं आना मतलब नहीं आना। हाँ, raghubar das ने अपने लोगों द्वारा यह खबर प्लांट करवाया जरूर था ताकि अपने लोगों को भी थोड़ा मनोबल बनाए रखना पड़ता है ना।
तो हिमंता, हाँ, तो हिमंता आखिर करने क्या गए भुवनेश्वर?
यही कहने गए थे कि देखो भैया ऊपर बात हो रही है, jdu, आजसू और भारतीय जनता पार्टी के बीच जो गठबंधन हो रहा है, सीधे सीधे अमित शाह डील कर रहे हैं। प्रदेश के स्तर के नेता भी उन बैठक में शामिल नहीं है। वो संजय झा jdu की तरफ से बात कर रहे हैं, आजसू से सुदेश महतो बात कर रहे हैं, अमित शाह खुद बात कर रहे हैं। तो दोष प्रदेश संगठन को नहीं दिया जा सकता। और दूसरी बात, ये जो बार बार जो जो प्लान कर रहे हो ना खबर, ये नहीं होने वाला। ये साफ साफ मुझे लगता है कि बताया गया है, himanta boswa sarma ने यही बोला कि मेरे बस की चीज नहीं है, अगर बात करनी है तो ऊपर जाया कर लो। गए थे दिल्ली, अमित शाह से मिलने गए थे, मुझे लगता है कि शायद पांच तारीख का समय मिला है।
अच्छा, तो 5 तारीख तक तो सारा घोषणा वगैरह हो जाएगी, उसके बाद उनके लिए बचेगा ना।
I don't know, लेकिन इतनी घोषणा जरूर हो जाएगी कि कौन सी पार्टी कितनी सीटों पर लड़ेगी, इतना तो हो जाएगा।
जी
तो देखिए क्या होता है, लेकिन मेरे हिसाब से आज जो मेरे सूत्र बताते हैं, raghubar das कम से कम इस विधानसभा चुनाव में तो झारखंड की राजनीति, सक्रिय राजनीति में नहीं आने वाले। ये मैं इस चीज को अभी पटाक्षेप कर दूं, बाद में आप चाहें तो तुक्का भिड़ाते, रोका किसने है आपको।
जी, चलिए, ये तो बात हो गई raghubar das की। झारखंड की राजनीति में अभी दो चेहरों की बड़ी चर्चा हो रही है। एक चेहरा तो जयराम महतो का है, जिनके बारे में बहुत बात हो रही है सोशल मीडिया पर, और महतो और कुर्मी राजनीति कर रहे हैं, आक्रामक बयानों के लिए जाने जाते हैं। लेकिन एक और चेहरा है, वो चेहरा kalpana soren का है। उनको भी गाड़ियों के बोनेट पर बैठकर और रात रात भर उनको लोग इंतजार कर रहे हैं, देर रात तक इंतजार कर रहे हैं। इन दोनों चेहरों को आप किस रूप में देखते हैं और झारखंड की राजनीति को ये दोनों कैसे प्रभावित करने जा रहे हैं?
सबसे पहले छोटा मैं जयराम महतो करता हूँ।
जी।
जयराम महतो फैक्टर हैं, लेकिन वो कुर्मी युवाओं में फैक्टर है।
जी।
बाकी मैं जहां जहां घूमा हूं दूसरी जातियों में उतना अपील नहीं है। अब मान लिया कि आप 15% अगर टोटल कुर्मी आबादी मान लेते हैं, उसमें से युवा कितने होंगे?
जी।
आधे।
बिल्कुल।
उन आधे में से जितना हिस्सा वो ले सकते हैं वो लेंगे।
हम्म।
जयराम महतो सीटें निकाल पाएंगे नहीं निकाल पाएंगे, इस पे सवाल है। हाँ, कुछ जगहों पे डैमेज जरूर कर रहे हैं और सबसे ज्यादा वो आजसू को डैमेज कर रहे हैं।
जी। जी।
मैं सीट बाय सीट बता सकता हूं कि कहां पे वो डैमेज कर रहे हैं आजसू को। चलिए, ये हो गया जयराम महतो। kalpana soren, मैं ईमानदारी से बात करूं, मैं जनजातीय इलाकों में घूम रहा हूं, kalpana soren फैक्टर हैं और बहुत बड़ा फैक्टर हैं।
जी।
मैं ऐसे ऐसे जगहों पे गया हूं जहां के लोगों को राजनीति से कोई मतलब नहीं, लेकिन वो kalpana soren की चर्चा कर रहे हैं। कई तरह की चर्चाएं हैं, अच्छा बोलती हैं, एक स्वाभाविक उत्सुकता है कि बाकी सारे नेताओं को तो देख लिया, एक बार इनको ट्राई करके देख लेते कि ये कैसा चलाते हैं।
हम्म।
चाहे भारतीय जनता पार्टी के पास भी आज जो नेता है या फिर झारखंड मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस, जो भी है, सब ट्राइड एंड टेस्टेड है। ये फ्रेश चेहरा है, लोगों को उम्मीद है, लगता है कि ये महिला को अगर चांस मिल जाए तो कुछ कर सकती है। मैं आपको बता रहा हूं कि मनोहरपुर एक विधानसभा क्षेत्र है और सरंडा के जंगलों में एक आ, उस गांव का नाम है छोटा नगरी या नगर, इस तरह करके था, हाँ छोटा नगरा।
जी। छोटा नागरा।
वहां मैं एक गांव में गया और गांव में चार युवा बात कर रहे थे, पता है क्या, चंपई सोरेन को हटाया तो हटाया, अगर kalpana soren को बना देना चाहिए था।
हम्म। हम्म, हम्म।
ये वैसे युवाओं की बात है जो रांची से सैकड़ों किलोमीटर दूर हैं, जिनको शायद आज तक रांची शहर देखा नहीं, वो बात कर रहे हैं कि kalpana soren को बनाना चाहिए।
जबकि इस चीज को शहरों में नेगेटिव रूप में देखा जा रहा था कि पत्नी को बना देंगे तो ये
नहीं, देखिए kalpana soren को सुनना चाहते हैं लोग, और मैं ईमानदारी से बता रहा हूं, टचवुड सिर्फ आदिवासी युवा नहीं, हर तबके के लोग, हर, चाहे वो बुजुर्ग भी हो, नौजवान हो, महिला हो, सब सुनना चाह रहे हैं। अगर kalpana soren की सभाओं में उमड़ती भीड़ आप देख लीजिए और बाकी नेताओं से आप कंपैरिजन कर लीजिए, मैं सच कह रहा हूं या झूठ कह रहा हूं ये साफ साफ पता जाए। आप एक काम कीजिए, चार दिन kalpana soren के किसी भी जनसभा में जाइए और चार दिन अपने चॉइस के किसी नेता की सभा में जाइए, आपको भीड़ का उत्साह, उनका जो वाइब्स, वो देख के साफ पता चल जाएगा कि kalpana soren फैक्टर है कि नहीं।
जी।
hemant soren से ज्यादा लोग सुनने आ रहे हैं, कुछ तो कारण होगा। और मैं ऐसे इलाके की बात कर रहा हूं कि संथाल में वो नहीं है, कोल्हान इलाके में सुनने आ रहे हैं, रांची के आसपास सुनने आ रहे हैं, बोकारो जैसी जगह पे मैं जान रहा हूं जहां पे शहरी आबादी रह रही है, वहां kalpana soren की सभाओं में भीड़ लग रहे हैं।
जी।
उत्सुकता है, आकर्षण है, और भी कई शब्द अगर हैं तो दे सकते हैं, लेकिन ये दोनों चीज तो है।
जी बिल्कुल। तो आपको क्या लगता है आने वाले चुनाव में kalpana soren का एक बड़ा फैक्टर बनकर उभरेंगे?
अगर पारंपरिक रूप से
और ये और इसको थोड़ा सा और बढ़ा दूं कि और झारखंड मुक्ति मोर्चा की जो चुनावी संभावनाएं हैं उसमें वो कितना एड ऑन कर पाएंगी?
अगर kalpana soren न होती तो जिस तरह से पिछले पांच साल में सरकार चली है, स्टूडेंट्स का मूवमेंट हुआ है, खनन, भ्रष्टाचार, ईडी फीडी चला है, इन सबको देखते हुए मैं जो अंदाजा लगा रहा था कि 20-22 के आसपास सीटें झाम झामू की आ जाती।
जी। हम्म। जी।
kalpana soren के एड ऑन फैक्टर की वजह से आज के तारीख में मैं 30 प्लस देख रहा हूं, सिर्फ kalpana soren फैक्टर। आज की तारीख में अगर hemant soren अपने उन सलाहकारों को पीछे करके स्वयं और kalpana soren के साथ पूरा चेहरा बन के कैंपेन करें तो निश्चित तौर पे फायदा
तो आप कह रहे हैं कि आप देख रहे हैं कि jmm को तीस प्लस सीटें आ रही हैं, तो भारतीय जनता पार्टी के को आप कितनी सीटें देख रहे हैं?
होगा। देखिए अस्सी अस्सी सीट है, इक्यासी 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 में मैं जो मान के चल रहा हूं कांग्रेस मेजर लॉस में है।
इक्यासी सीट है,
मैं जहां पिछली बार उनके पास सत्रह के आसपास सीटें थी शायद, सो
सोलह सीटें जीती थी उन्होंने, दो प्रदीप यादव बंधु तिर्की गए थे तो अठारह हो गई,
अट्ठारह हो गई थी, एक ममता देवी हार गई थी, तो हाँ शिल्पी मतलब सत्रह है।
तो फिर शिल्पी जीत गई थी तो, तो सत्रह सत्रह अभी है,
सत्रह में मैं जहां जहां घूमा हूं उसके अनुसार कांग्रेस को सात से आठ है,
तो बहुत मेजर लॉस होगा उसको।
तो दस तो वहां लॉस है।
इसका फायदा किसको होगा?
डेफिनेटली एनडीए को हो रहा है, क्योंकि पिछली बार raghubar das फैक्टर के कारण सवर्ण वोटों का एक बड़ा तबका या जो भी एंटी रघुवर वोटों का एक बड़ा तबका कांग्रेस की ओर शिफ्ट हुआ था, jmm की ओर कम गया था, कांग्रेस की तरफ ज्यादा गया था। और जितने उस तरह की सीटें हैं, जनरल सीटें हैं, आप झरिया की सीट ले लें, महगामा की सीट ले लें, सब कांग्रेस स्वीप करके आई थी। इस बार वहां फैक्टर नहीं है वो, तो एक वो लॉस हो रहा है। दूसरा, आजसू के साथ गठबंधन के कारण या एकजुट जो आप देख रहे हैं, इसके कारण कुछ महत्व बहुल सीटों पे आजसू बहुत बड़ा फैक्टर नहीं है जितना बड़ा बताया जा रहा है, क्योंकि जयराम ने काफी सेंधमारी की है, लेकिन फिर भी वैसी जगहों पे जहां एक तरफ एनडीए और आजसू है, एक तरफ कांग्रेस या jmm है, वहां पे ये प्लस हो रहा है। तो वो देख के मैं आजसू को दो से चार कर दे रहा हूं, bjp को 26 से कम से कम 10 सीट में गिना सकता हूं कि वो 10 सीटें कहां है जहां कम से कम, जो श्योर शॉट बता रहा हूं, 36 से 37 कर रहा हूं, 36 से 4 ये ले लीजिए। और मेरे हिसाब से अगर jdu के साथ गठबंधन होता है, हालांकि अभी आधिकारिक घोषणा नहीं हुई, तो दो या एक jdu के लिए मतलब 42 के आसपास सीटें एनडीए के पास रहने वाली हैं और 30 प्लस माइनस टू झामुमो और eight plus minus two Congress.
जयराम के बारे में क्या ख्याल है फिर?
जीतेंगे, एक आध जीत जाएंगे, मतलब एक अगर जीत गए तो जीत गए, एक आध जीत
अपनी सीट जीत जाएंगे जयराम महतो?
बोल नहीं सकते, वहां बाकी कैंडिडेट देख के लग रहा है, लेकिन कहाँ से लड़ेंगे, वो टुंडी से लड़ रहे हैं, डुमरी से लड़ रहे हैं।
डुमरी से तो उन्होंने कहा है कि डुमरी
अगर डुमरी से लड़ेंगे तो एक तरफ बबीता महतो है ना, उनकी प, बेबी बेबी देवी वो है जगन्नाथ महतो की पत्नी है, और मुझे लगता है वो सीट आजसू के हिस्से में जाएगी, तो तीनों महतो होंगे।
हम्म। बेबी देवी बे, बेबी बेबी देवी। हम्म हम्म।
तो तीन महतो की लड़ाई में जिसके पास नन महतो ज्यादा वोट होगा उसके चांसेस बन रहे हैं। इसलिए मैं श्योर शॉट नहीं बोल रहा हूँ, देखिए आएगा तो एक आध दो आ जाएगा, इससे ज्यादा नहीं। और मुझे और कहीं जीतती हुई सीट नहीं दिख रही। जब मैं जहां घूमा हूं, हो सकता है कि मेरा अभी घूमना कोयलांचल में नहीं हुआ है और संथाल में नहीं हुआ है, तो उधर जाके मैं देखूंगा कि क्या है, लेकिन जहां तक मुझे पता है वो सब मिला के एक या आधा एक जीरो यही है। वो वो डैमेज ज्यादा कर रहे हैं, कन्वर्ट कम कर पा रहे हैं,
मतलब आपके हिसाब हम्म हम्म हम्म। तो मतलब आपके हिसाब से अभी अभी जो आप देख पा रहे हैं एनडीए सरकार बनाने के नजदीक पहुंचता हुआ दिख रहा है और jmm हालांकि फायदे में रहेगा लेकिन कांग्रेस की वजह से वो सत्ता से दूर रह जाएगा।
नजदीक पहुंच रही है। बिल्कुल बिल्कुल jmm के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी नहीं है, कांग्रेस के कारण jmm को नुकसान हो रहा है
जी। जी।
इस वजह से। और कुछ तबके जुड़े हैं इधर, जैसे देखिए पिछली बार आदिवासी बहुत नाराज, नाराजगी कम है, कुछ नेताओं के आने से जुड़े हैं।
हम्म।
उसके बाद जो कास्टिज्म की वजह से जो प्रवासी वोटों का एक तबका गया था कांग्रेस की तरफ, वो वापस आया है। इनका भाषा आंदोलन तो भोजपुरी मगही मैथिली के खिलाफ जो किया, या फिर जयराम महतो का जिस तरह से बत्तीस तैतीस चौंतीस जो भी किया है, उन सब वजहों से थोड़ा सा वो वापस आया है। तो सामाजिक रूप से वापस आए हैं। फिर कुछ और मैं देख पा रहा हूं कि जैसे संथाल में मिसमैनेजमेंट पिछली बार बहुत था, खुलेआम लड़ रहे थे, किसको नहीं पता था कि raghubar das और अर्जुन मुंडा के बीच क्या रिश्ता है, या saryu rai और raghubar das के बीच क्या रिश्ता, ये तो इतना खुलेआम इस बार नहीं होगा।
हम्म।
और इस बार उतना खुलेआम अगर किसी ने करने की कोशिश की तो पनिशमेंट भी बहुत हार्श होगा।
तो धन्यवाद प्रसून जी। तो प्रसून जी का कहना है कि इस बार के चुनाव में एनडीए एक बार फिर सत्ता के पास पहुंच सकता है। झारखंड मुक्ति मोर्चा का प्रदर्शन निजी तौर पर तो अच्छा रहेगा, लेकिन कांग्रेस के कारण उसे भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है और वो सत्ता से बाहर हो सकती है। और इस चुनाव में kalpana soren के रूप में झारखंड मुक्ति मोर्चा और झारखंड को एक महिला के रूप में एक बड़ा नेतृत्वकर्ता मिल सकता है। तो आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा, बहुत सारी नई जानकारियां भी आपने दी। तो आज इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।